तो आज मोस्ट प्रॉब्ली जो हम डिस्कस करेंगे वो टैली के ऊपर करेंगे कि GST को हम कैसे इंप्लीमेंट करते हैं टैली के ऊपर। यानी जो भी हमारे स्टॉक्स हैं, जो भी हम सप्लाई कर रहे हैं सेल की चाहे Purchase की, या जो भी हमारे स्टॉक्स हैं उन पर GST किस प्रकार से लगता है, हम कैसे अपने बिल जनरेट करते हैं, आज हम ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम टैली ऑन करते हैं अपना। तो ये मेरा टैली ऑन हो गया। GST को शुरू करने से पहले सबसे पहली चीज है कि जो आपका फर्स्ट स्टेप है टैली के अंदर कि कंपनी क्रिएट करना। तो आप सबसे पहला काम कंपनी क्रिएट करने का करते हैं। और कंपनी जब आप क्रिएट करते हैं तो आपको पता है शॉर्टकट की ऑल्ट प्लस एफ वन का यूज करके आप कंपनी क्रिएट करें। क्रिएट कंपनी, एंटर। कंपनी का नाम दे देते हैं हम, आ, कोई भी कंपनी दे देते हैं। मैं एक नाम दे देता हूँ एडोबी, एडीबी मैंने एक नाम डाला प्राइवेट लिमिटेड, जस्ट गैस किया है। ये सपोज नेहरू प्लेस में है। स्टेट, आपने अब स्टेट देनी है और स्टेट एक कंपलसरी पार्ट है। जब भी आप GST टैली में करेंगे तो स्टेट डालना कंपलसरी है। आप स्टेट डालेंगे तो यहां पर आपको डिनोट करना है कि आप किस स्टेट में बिजनेस करते हैं। तो मेरी स्टेट है दिल्ली, पिन कोड उसका जो भी आपने डिनोट करना है, ठीक है। और आपने सारी डिटेल फिल कर लेनी है, then enter करते हुए इसको सेव करना है विंडो को। तो आप यस करेंगे, ये आपकी कंपनी क्रिएट हो गई है। सेकंड स्टेप आता है टैली के अंदर जब आप GST इंप्लीमेंट करते हैं कि आपने GST को अनेबल करना है। तो GST को अनेबल करने के लिए आपके पास एक शॉर्टकट की है F11, या फिर आप माउस की हेल्प से भी F11 की को प्रेस कर सकते हैं, जो कि राइट हैंड पे आपके सामने दिख रहा है। तो मैं F11 की प्रेस कर रहा हूं, मैंने F11 press किया। F11 press करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने स्टेचरी एंड टैक्सेशन का एक ऑप्शन आता है। आपने जस्ट उसको क्लिक करना है। तो आपने इसको क्लिक किया। क्लिक करने के बाद कुछ सेटिंग्स होती हैं जो आपने अनेबल करनी होती हैं, जिसमें आपकी goods and service tax, set alter GST details को आप यस करेंगे। तो वन बाय वन मैं यस कर रहा हूं, मैंने इसको यस किया, एंटर।
Then set alter GST rate detail, इसको भी यस करेंगे आप। एंटर किया। एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो मेरी स्टेट है वो आपके सामने बाय डिफॉल्ट आ रही है, क्योंकि मैंने कंपनी के अंदर डाली हुई थी। जब कंपनी की डिटेल्स फिल कर रहा था तो वहां पर मैंने स्टेट डाली हुई थी, इसलिए यहां पर स्टेट शो कर रहा है। जस्ट एंटर करता हूं मैं। एंटर करने के बाद एक और ऑप्शन आता है आपके पास कि जो भी आपकी कंपनी है, ये कंपोजिशन डीलर है या रेगुलर डीलर है। नाउ अभी जो हम कर रहे हैं वो रेगुलर डीलर पर वर्क करेंगे, तो रेगुलर डीलर को मैं सिलेक्ट करता हूं। आप देख सकते हैं मैंने रेगुलर डीलर को सिलेक्ट किया, देन एंटर किया, और ये कब से GST एप्लीकेबल कब से हो रहा है, तो अभी 2020 चल रहा है, तो फर्स्ट अप्रैल 2020 से हम इसको एप्लीकेबल करेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पर GST नंबर देना है, ठीक है, जो भी आपकी कंपनी का GST नंबर है वो आपको यहाँ पर देना है। तो मैं एक रफली GST नंबर ले लेता हूँ, यहाँ पर एज्यूम कर लेता हूँ कुछ भी, तो मैं डाल देता हूँ एक दिल्ली का है तो जीरो सेवन आपको पता है कोड होता है। देन उसके बाद जो भी आपके पैन नंबर्स होते हैं, ठीक है। तो GST नंबर डालने के बाद जैसे ही मैं एंटर करता हूं उसके बाद मंथली और क्वार्टरली आता है। फिलहाल आपको पता है रेगुलर डीलर मंथली अपनी GST फाइल करता है, तो मंथली को क्लिक करते हैं। देन ईवे बिल के ऑप्शन को अभी हम यूज नहीं कर रहे हैं तो नो ही रखें इसको, एंटर। और एंटर करते हुए अभी आप जो यूज कर रहे हैं वो एक प्रोडक्ट पर कर रहे हैं कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट है उसमें एक फ्लैट GST रेट लग रहा है। तो यहां पर मैं इसको यस करता हूं, एंटर किया मैंने। यस करने के बाद जैसे कि मैंने बताया कि फ्लैट लग रहा है आपका 18%, तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन मैं रख रहा हूं इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी आइटम्स हैं उस पर 12% लग रहा है। आगे हम देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स पे हम डिफरेंट डिफरेंट कैसे चार्ज कर सकते हैं GST. एचएसएन कोड आपको पता है कि 1.5 करोड़ तक की अगर आपकी लिमिट है टर्नओवर की तो आपको एचएसएन कोड लिखने की जरूरत नहीं है। अगर उससे ज्यादा जाते हो तो कोई भी दो डिजिट लिख सकते हैं। फिलहाल मैं एक रफली मैंने 12 डाल दिया है, एक रफ आइडिया। देन टैक्सेबल, आप चाहें तो एचएसएन कोड नेट के थ्रू चेक कर सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्या लगता है। टैक्सेबिलिटी में मैं टैक्सेबल रख रहा हूं, एंटर किया मैंने। एंटर करने के बाद जब मैंने टैक्सेबल को एंटर कर दिया, एंटर करने के बाद एंटर, और उसके बाद जस्ट मैंने इंटीग्रेटेड टैक्स को डाल दिया मैंने कि इंटीग्रेटेड टैक्स मुझे डालना है ट्वेल्व परसेंट, तो मैंने जस्ट यहाँ पर ट्वेल्व परसेंट फिल कर दिया। और जैसे मैं यहाँ पर टैक्स टाइप को ट्वेल्व परसेंट करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो CGST है और आ, जो मेरा स्टेट टैक्स है, दोनों के दोनों ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट सिक्स सिक्स परसेंट हो जाएंगे। सेस डालने की जरूरत नहीं है अभी मुझे। एंटर करते हुए मैंने इसको विंडो को सेव कर दिया। सेव करने के बाद आप इस विंडो को भी सेव कर दें। आप यहाँ पर कंट्रोल ए की को यूज कर सकते हैं सेव करने के लिए, या फिर एंटर करते हुए इस विंडो को सेव कर सकते हैं। एस्केप करें। एस्केप करने के बाद जब आपने एस्केप किया, आप अगेन अपनी गेटवे ऑफ टैली वाली स्क्रीन पर आ जाते हैं। जो नेक्स्ट स्टेप है वो है फिर आपका कि आपने यहां पर अपने लेजर डिसाइड करने होते हैं कि कौन-कौन से लेजर बनाएंगे। तो चलिए लेजर बनाते हैं। अकाउंट इन्फो आपने एंटर किया, देन लेजर एंटर क्रिएट। पहला लेजर आपको पता है कि हमेशा कैपिटल का बनता है। Enter capital account, inventory value are affected को नो ही रखेंगे आप। देन बाकी डिटेल्स आप फिल कर देंगे और एंटर करते हुए सेव कर देंगे। दूसरा बनाते हैं हम टैक्स से रिलेटेड, यानी आपका सेंट्रल टैक्स जिसे हम CGST बोलते हैं। तो आप इसको सेंट्रल टैक्स भी बोल सकते हैं और CGST भी बोल सकते हैं। आपने CGST लिखा। CGST को अंडर रखते हो आप ड्यूटीज एंड टैक्सेस के। राइट हैंड पे आप देख सकते हैं कि मैंने ड्यूटीज एंड टैक्सेस डिनोट किया हुआ है, ठीक है, सिलेक्ट किया हुआ है ड्यूटीज एंड टैक्सेस। तो मैं ड्यूटीज एंड टैक्सेस को यहां पर फिल कर रहा हूं, मैंने फिल किया। देन जैसे ही आप ड्यूटीज एंड टैक्सेस डालेंगे उसके बाद आप देखेंगे कि यहां पर एक बॉक्स ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है जो ऑप्शन देता है आपको टाइप ऑफ ड्यूटीज का। तो आपने जो सिलेक्ट करना है इसमें GST आपने सिलेक्ट करना है, क्योंकि ये टैक्स हमारे GST है। आपने एंटर किया GST डाल के, फिर उसके बाद आपको बताना है कि ये एक्चुअल में है क्या, सेंट्रल टैक्स है, स्टेट टैक्स है या इंटीग्रेटेड टैक्स है। तो फिलहाल मैं सेंट्रल टैक्स है क्योंकि मैंने CGST यहाँ पर मैं जो बना रहा हूँ वो CGST बना रहा हूँ। तो सेंट्रल टैक्स को मैंने क्लिक किया और एंटर करते हुए इस विंडो को भी सेव कर दिया। आप यहाँ पर कंट्रोल ए का भी यूज कर सकते हैं। दूसरा जो लेजर बना रहे हैं हम वो बना रहे हैं SGST।
आपने SGST किया, अंडर अगेन वो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में आता है, देन अगेन GST, और यहाँ पर आप स्टेट टैक्स डाल सकते हैं। आपने स्टेट टैक्स डाला, एंटर करते हुए इस विंडो को भी सेव कर दिया। तो आपने अभी <clears throat> दिल्ली में आपकी कंपनी है और दिल्ली में ही डील कर रहे हैं, तो आपने दो टैक्स बना लिए, CGST और SGST. नेक्स्ट आप किस सप्लायर से डील कर रहे हैं, आपने उस सप्लायर का नाम लिखा, सपोज उसका नाम है रोहित सप्लायर, और ये बिलोंग करता है दिल्ली से, क्योंकि हमारा बिजनेस दिल्ली में ही है, तो दिल्ली एंटर किया। अब जबकि ये सप्लायर है तो Sundry Creditor होगा हमारा, आपने Sundry Creditor सेलेक्ट किया, देन आपने एंटर करते हुए अब आता है कि यहां पर आपको बताना होगा कि एक्चुअल में ये है क्या। ठीक है, जैसे ही आप करेंगे क्लिक आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे कि ये कंपोजिशन डीलर है या कंज्यूमर है या रेगुलर डीलर है या अनरजिस्टर्ड है। फिलहाल मैं रेगुलर ले रहा हूं क्योंकि डीलिंग मैं रेगुलर के साथ कर रहा हूं, और यहाँ पर GST नंबर डालना कंपलसरी है। ये जो ब्लैंक पोर्शन आ रहा है आपका GST नंबर डालना यहाँ पर कंपलसरी हो जाता है। तो हम GST नंबर ले लेते हैं। इसके लिए हम नेट की हेल्प ले लेते हैं थोड़ी सी कि GST नंबर नेट पर हमें बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे GST नंबर हैं। मैं फिलहाल एक कोई भी एक सिलेक्ट करके अपने डाटा के अंदर डाल देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको कॉपी किया और टैली के अंदर मैं यहाँ पर इसको डाल देता हूँ। ये मैंने GST नंबर डाल दिया और जस्ट एंटर किया। देन उसके बाद पूछता है सेट अल्टर GST डिटेल्स, इसको मैंने यस किया, एंटर, रेगुलर, एंटर करते हुए इसको सेव कर दिया, एंटर, एंटर, देन सेव। तो अभी जो मैंने बनाए हैं वो CGST बनाया, SGST बनाया, कैपिटल का बनाया, सप्लायर का बनाया। इसके बाद मुझे करना क्या है, सप्लायर से Purchase करना है, तो यहां पर Purchase का एक और लेजर बनाऊंगा, अंडर Purchase अकाउंट आता है, एंटर किया। जब मैं Purchase का लेजर बना रहा हूं तो यहां पर आपकी स्टेशनरी इंफॉर्मेशन आती है जिसको आपको फिल करना कंपलसरी हो जाता है। तो पहली चीज पूछता है इज GST एप्लीकेबल, आप एप्लीकेबल करें। फिर पूछता है सेट अल्टर GST डिटेल्स, अभी मैं नो ही रख रहा हूं क्योंकि मैंने फिक्स किया हुआ है twelve percent. Then types of supply पूछता है कि ये जो सप्लाई है आपकी वो किस पर जा रही है, आप गुड्स पर लगाना चाहते हैं या फिर सर्विस पर लगाना चाहते हैं। तो मैं अभी गुड्स पर यूज कर रहा हूं, तो मैंने गुड्स को यूज किया, एंटर किया, एंटर करते हुए इस विंडो को मैंने सेव कर दिया।
तो ये था मेरा Purchase का। अभी फिलहाल Purchase में ही डील करते हैं, बाकी आगे देखेंगे कि सेल में कैसे करते हैं। तो अपनी अगेन गेटवे ऑफ टैली वाली विंडो पर आ जाते हैं। इसके बाद हम किस स्टॉक में डील कर रहे हैं उस स्टॉक का नाम बनाते हैं, inventory info, then stock group, create. Group का जो नाम था हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स ही था, इलेक्ट्रॉनिक्स अंडर प्राइमरी रखेंगे आप और इस विंडो को भी सेव कर देंगे। उसके बाद आता है आपका कि यूनिट। जैसे कि आपको पता है कि स्टॉक ग्रुप के बाद जस्ट आपने यूनिट बनानी होती है कि किसमें आप ये प्रोडक्ट लेंगे, नापेंगे किसके अंदर, मेजरमेंट किसमें करेंगे। तो यूनिट ऑफ मेजर आपने लिया, एंटर किया, क्रिएट, मैं इसको पीसेस में कर रहा हूं, एंटर। और जैसे ही मैं पीसेस में इसको डालकर एंटर करता हूं, मेरे पास एक ऑप्शन आता है यूनिट क्वांटिटी कोड। यहां पर मुझे कोड डिनोट करना है, तो कोड डिनोट करने के लिए मैं जस्ट पीसीएस ही डालता हूं और आपके सामने दिख रहा है कि पीसीएस का फुल फॉर्म पीस आ चुका है। एंटर किया, एंटर करते हुए इस विंडो को आप सेव कर देंगे। तो जब ये विंडो सेव होगी आपकी, तो सेव होने के बाद एस्केप करेंगे, देन स्टॉक आइटम, आपने स्टॉक आइटम को सिलेक्ट किया, देन क्रिएट, और स्टॉक आइटम में आप सपोज एक लैपटॉप ले रहे हैं, एंटर किया, अंडर प्राइमरी आ जाता है, ठीक है, बट प्राइमरी ना डालकर आप यहां पर अपना ग्रुप जो आपने इलेक्ट्रॉनिक्स का बनाया हुआ है उसको सिलेक्ट कर लें, जो राइट हैंड पे शो करेगा आपको, देन पीसेस, एंटर किया। देखिए जैसे ही आप अपना स्टॉक बनाते हैं उसमें भी आपका स्टेचरी इंफॉर्मेशन आता है। यहां पर भी आपको डालना कंपलसरी है कि GST एप्लीकेबल, आप एप्लीकेबल रखें। सेट अल्टर GST डिटेल अभी नो ही रखें। देन गुड्स, आगे मैं बताऊंगा कि इनका यूज क्या होता है। गुड्स किया आपने, रेट ऑफ ड्यूटी बिल्कुल ब्लैंक रखें, एंटर करते हुए सेव कर दें। तो यहां पर मैंने एक स्टॉक बना लिया जिसका नाम था लैपटॉप। चलिए नेक्स्ट, अब जब मेरे पास स्टॉक भी बन चुके हैं, मेरे लेजर भी बन चुके हैं, तो एंट्री कर लेते हैं। तो पहली एंट्री के लिए आप अकाउंटिंग वाउचर पर आ जाएं। गेटवे ऑफ टैली पर आने के बाद आप ट्रांजैक्शन में आके अकाउंटिंग वाउचर पर आए, एंटर करें। पहली एंट्री आपको पता है कि कैपिटल की होती है, जिसके लिए आप F6 प्रेस करते हैं। तो मैंने F6 प्रेस किया और कैपिटल डाला। कैपिटल की अमाउंट डालने के बाद जब आप कैपिटल की अमाउंट फिल करते हैं तो मैं कैपिटल की अमाउंट डाल देता हूं यहां पर।
ये मैंने डाल दिया एक लाख बीस हजार, ठीक है, one lakh twenty thousand, enter किया, एंटर और डेबिट में कैश। तो ये पैसा मेरा बिजनेस में इन्वेस्ट हो चुका है। चलिए एस्केप करते हैं। आ, अब हमें Purchase करना है, तो Purchase करने के लिए आप क्या करेंगे, Purchase के लिए आपको पता है कि मैं हमेशा एक शॉर्टकट की यूज करता हूँ एफ नाइन, जो कि टैली द्वारा प्रोवाइड की जाती है स्क्रीन के लिए, या फिर आप माउस की हेल्प भी ले सकते हैं और आपके राइट हैंड पे एफ नाइन दिख जाएगा आपको। तो सिंपल मैंने एफ नाइन प्रेस किया। सबसे पहली चीज सप्लायर इनवॉइस नंबर मैंने वन डाला, डेट सेलेक्ट की, पार्टी नेम रोहित सप्लायर है मेरा, एंटर, और ये वाली विंडो में मैंने डिटेल्स फिल करके Purchase, स्टॉक है मेरा लैपटॉप, एंटर किया, एक लैपटॉप ले रहा हूं, उसकी कॉस्ट है फोर्टी थाउजेंड, एंटर किया, एंटर। जस्ट इसके नीचे जैसे मैं एंटर करता हूं दूसरे स्टॉक के लिए पूछता है, मुझे अभी दूसरा स्टॉक नहीं डालना, मैं एक और एंटर करता हूं और वहां पर मैं CGST डालता हूं। देखिए CGST बाय डिफॉल्ट आना कंपलसरी है, फिर SGST डालता हूं, ये दोनों आना कंपलसरी है। तो CGST SGST मेरे दोनों आ चुके हैं, आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर। अगर मुझे लगता है कि यार मुझे थोड़ा सा एनालाइज कर लेना चाहिए, तो एनालाइज करने के लिए आपके राइट हैंड पे ऑल्ट ए का ऑप्शन है, टैक्स एनालाइज जिसे बोलते हैं, आप जस्ट उसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद फिर जैसे ही आपने इसको क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपके पास अगेन एफ वन का ऑप्शन आता है डिटेल्स के लिए, आप डिटेल्स को क्लिक करें और क्लिक करते ही आपको यहाँ पर एनालाइज हो जाएगा कि कितने कितने परसेंट पर क्या क्या लग रहा है। तो आप ये देख सकते हैं। और आपको इस विंडो से बाहर आना है तो जस्ट आपने एस्केप करना है, एस्केप किया और एंटर करते हुए इस विंडो को आपने सेव कर दिया। सेव करने के बाद ये Purchase हो गया और इसकी रिपोर्टिंग चेक करते हैं हम। तो रिपोर्ट चेक करने के लिए जब आप रिपोर्ट चेक करते हैं तो रिपोर्ट की क्या कंडीशन होती है, तो रिपोर्ट के लिए आपने एस्केप करना है। एस्केप करने के बाद आप आ जाएं डिस्प्ले में, ठीक है। तो डिस्प्ले में आपने एंटर किया और एंटर करने के बाद डिस्प्ले में जैसे ही एंटर कर किया आपने, उसके बाद यहां पर आप नीचे की तरफ आए, स्टेचरी रिपोर्ट, ठीक है। और स्टेचरी रिपोर्ट में आने के बाद आपने जस्ट स्टेचरी रिपोर्ट को सिलेक्ट किया, क्लिक किया, तो क्लिक करते ही आप देखेंगे कि यहां पर आपको GST ऑलरेडी दिखाई दे रहा है। तो आप GST पर क्लिक करें ठीक है, क्लिक करने के बाद आपके सामने GSTR 1, 2 और 3 भी शो होता है। अभी आपको पता है क्योंकि आपने Purchase किया है तो GSTR 2 पर आएंगे आप, और जब आप GSTR 2 पर आएंगे, GSTR 2 को आपने जस्ट क्लिक किया, आप देख सकते हैं कि GSTR 2 आपका जनरेट हो चुका है और टैक्सेबल वैल्यू या फिर टोटल टैक्स या फिर इनपुट टैक्स क्रेडिट कितना है वो सारी अमाउंट आपके सामने शो करेगा। तो इस तरीके से आप अपना GSTR 2 देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आप एस्केप करें और एस्केप करने के बाद अब हम GSTR 1 बना लेते हैं। तो GSTR 1 के लिए आपको पता है कि आपको ये अपना जो प्रोडक्ट है वो सेल करना पड़ेगा। उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले अकाउंट इन्फो लेजर क्रिएट करते हैं। Sales का आपने लेजर बनाया, अंडर Sales अकाउंट एंटर, और स्टेशनरी इंफॉर्मेशन में आप एप्लीकेबल ही रखें, then goods कर दें, जिस तरीके से आपने Purchase के लिए किया था गुड्स, एंटर करते हुए इसको सेव कर दें। सेकंड बनाना है आपने कस्टमर का, तो आप सिंपल एक कस्टमर ले लेते हैं जिसका नाम है अनिल। अनिल आप इसको कस्टमर ही रख बोल दें डिनोट करने के लिए, और ये कस्टमर है आपका दिल्ली का, दिल्ली। आपने एंटर किया, एंटर, और Sundry Creditor,
दो साल का जो डिप्लोमा इन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी है ना,
हाँ Sundry Debtor आएगा क्योंकि ये हमारा कस्टमर है, तो आपने Sundry Debtor लिया। Maintain balance bill by bill, आपको पता है कि मैंने हमेशा बताया हुआ है कि maintain balance bill by bill को आपको यस करना कंपलसरी है। एंटर किया, इंडिया में है दिल्ली, और जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर आपको फिर से रेगुलर डालना है, आप रेगुलर से डील कर रहे हैं। अगर आप कंपोजिशन से डील कर रहे हैं तो कंपोजिशन डाल दें, कंज्यूमर से कर रहे हैं तो कंज्यूमर डाल दें, और रेगुलर से कर रहे हैं तो रेगुलर डाल दें, अनरजिस्टर्ड से कर रहे हैं तो अनरजिस्टर्ड। फिलहाल मैं कंज्यूमर डाल देता हूँ, एंटर। ठीक है, और जैसे ही मैंने कंज्यूमर डाला उसने मुझसे GST नंबर नहीं पूछा, क्लियर।
बंद रहता है ग्यारह
तो मैंने कंज्यूमर डाल दिया और यहाँ पर मैं जस्ट यस कर देता हूँ इसको। सेट अल्टर GST डिटेल्स वगैरह भी पूछ रहा है वो मेरे से, मैंने इसको यस किया, एंटर, और यहाँ पर भी कंज्यूमर डाल के इस विंडो को सेव कर दिया।
ये है ना, इनको हम फोटो खिंचवा
अब जस्ट एस्केप करना है और सेल पे आ जाते हैं हम। अकाउंटिंग वाउचर एफ, आप चाहें तो F9 जो आपने Purchase के लिए किया था उसको कन्वर्ट करते हैं F8 में। जस्ट आपने F8 प्रेस करना है। F8 आपको पता है कि शॉर्टकट की है Sales की, तो मैं F8 प्रेस कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने बिल नंबर दिया 123, देन अनिल जो मेरा कस्टमर है पार्टी नेम में वो ले लिया और उसकी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर दी सारी की सारी। Then Sales,
वही इनको सी का अलग
देन लैपटॉप जो कि मेरे पास एक पीस है जो शो कर रहा है, एक ही पीस डाला और इसको मैं फिफ्टी थाउजेंड में सेल कर रहा हूँ।
सब है सर इसमें एसक्यूएल डॉट नेट सारा कुछ आता है।
एंटर। अब बस आपने टैक्स चार्ज करना है तो एक और एंटर करेंगे, then CGST, then SGST
इसमें कंप्यूटर आर्किटेक्ट वगैरह मैं दे दे देता हूँ, ठीक है।
और एंटर करते हुए इसको सेव करते हैं, एंटर देन सेव। तो ये आपकी सेल्स हो गई। अब जस्ट सेल्स की रिपोर्ट चेक करनी है आपने, आप डिस्प्ले में आए, एंटर करें और डिस्प्ले में आने के बाद अगेन स्टेशनरी रिपोर्ट पर आए, GST, और GST में आप GST R one two purchase के लिए चेक कर चुके हैं, देन GST आर वन पे आए आप, एंटर किया आपने, तो देखिए GST आर वन भी आ चुकी है और यहाँ पर टैक्सेबल वैल्यू, टैक्स अमाउंट और इनवॉइस अमाउंट दोनों चीज आपको शो कर रखी है, यानी इनवॉइस अमाउंट इसने छप्पन हजार रुपए दे दिया आपको।
T L
तो ये था आपका GST आर वन और टू कैसे चेक करें। अब हम बैक जाते हैं
mobile number
और थ्री भी चेक करते हैं, जो कि आपको पता है दोनों का मिक्सअप होता है। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर भी थ्री बी में चेक कर सकते हैं कि टैक्सेबल वैल्यू क्या है हमारी और टैक्स अमाउंट क्या जा रही है।
कौन सी जगह से बोल रहे
तो वन बाय वन एक एक चीज हमने चेक करी इसमें,
हैं? ये आपको यहाँ के बारे में पता कैसे चला सर?
ये देखिए ये हो गई हमारी, ठीक है।
अच्छा, आप भी स्टूडेंट हैं?
तो इसी तरीके से आप वन बाय वन एक एक चीज यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये था हमारा GST Tally में हम कैसे इंप्लीमेंट करेंगे।
गुड़िया को बोलिए।
नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे कि हम कंपोजिशन dealer पर कैसे वर्क करते हैं या कैश में डीलिंग किस तरीके से करते हैं। तो इसको एक बार करके देखें अच्छी तरीके से।
टेंथ प्लस डिप्लोमा।